एक ग्लिम्स तो मुझे दिग्या पैंगाउं का ये है भाई व्यू सारा मेहनत वर्थ हो गई गाईज पहत जादा इरिटेटेट हो गया था मैं एक टाइम पे क्योंकि पूरी जर्नी का थका ओ माई गॉड जस्ट लूक अद दा व्यू गाईज जस्ट लूक अद दा व्यू लवली मां लवली सामान रखे अपने कॉटेज में 20-25 किलोमेटर तक ऐसा ही गोंगता रहा अभी काफी देर से बस इस नजारों को देख रहा हूं सच बता हूं तो यार ये रियल नहीं लग रहा मुझे हर जरनी का एक क्लाइमेक्स होता है दोस्तो ये वह पॉइंट है जहां से मैं अपने घर की तरह वापस मड़ूंगा अब चलो यहां से चलते हैं कुछ नजारे नीचे से भी देखते हैं